हेलो फैमिली, वापस आ चुके हैं हम लोग the suicide squad के एक न्यू एपिसोड के साथ। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को like कर देना, चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe करके comment करके बताना कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा है। तो एपिसोड के स्टार्ट में जवान जो होता है वो बुड्ढे के पास आ जाता है, बोलता है कि मुझे इन सब की कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई मेरे साथ हो या ना हो, चूँकि तुम मेरे साथ हो बुड्ढे। और साथ ही वो बुड्ढे की तरफ देख रहा होता है। बुड्ढा इसकी ये बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। फिर बोलता है कि काफ़ी गुस्से के साथ बोलता है कि आखिर तुमसे ऐसा किसने कहा कि मैं तुम्हारे साथ वहाँ पे आऊँगा, यानी कि अभी एक्सपेडिशन स्क्वाड में आऊँगा। जवान बोलता है कि तुमने अभी कहा ना कि मेरे पास ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, ना ही मैं ज़्यादा ज़िंदा रहा हूँ, ज़्यादा दिन से यहाँ पे हूँ, लेकिन तुम ये बात क्यों भूल जाते हो कि तुम मेरे साथ रहोगे तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ। जब बूढ़ा बोलता है कि मैंने कहा ना कि मैं तुम्हारे साथ कभी भी वहाँ पर नहीं जाऊँगा। जवान उसकी तरफ देखता है, बोलता है क्या तुमने अभी भी क्या कहा कि तुम मेरे साथ नहीं जाओगे, फिर से क्या तुम उस बात को दोहरा सकते हो। बुढ़े उसकी तरफ देखता है, बुढ़ा उसकी तरफ देखता है और काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। और साथ ही बहुत साथ मन ही मन सोच रहा था कि मैं ये बात विश्वास नहीं हो रही, इस बात अभी तक हजम नहीं हो रही कि मैं इस जैसे बंदे के सामने डर रहा हूँ, इस बंदे की बात मान रहा हूँ जो कि अभी साठ साल का भी नहीं हुआ है। फिर जवान जो होता है उन बाकी तीनों गिल्ड लीडर, क्लैन लीडर की तरफ मुड़ता है, बोलता है कि चलो ठीक है, तुम सब मुझे बताओ कि क्या तुम लोग वहाँ पे जाना चाहते हो, क्योंकि तुम लोग को पता होगा कि मैं बस एक जो भी है एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड नहीं बना रहा हूँ, टीम नहीं बना रहा हूँ, मैं एक ऐसे लोगों को यूनाइट करना चाहता हूँ। मैं सबसे पहले पूरी पूरी चाउस को यूनाइट करना चाहता हूँ, उसके बाद मैं सबसे पहले उस रिसर्शन पैलेस को तबाह कर दूंगा, उसके बाद उनसे सारे फ्रूट जो भी उन सब ने हमसे छीना था नौ सौ साल पहले उसे वापस ले लूँगा, उसके बाद अपने एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड लेके आगे बढ़ूंगा और सारे प्रोसेस को कंप्लीट करूँगा। लेकिन इन सब से मुझे मतलब इन सब में मुझे बस वो लोग चाहिए जो कि सच्चे मन से मेरी मदद करना चाहते हैं और इस पूरी की पूरी जर्नी में मेरे साथ निभाना चाहते हैं। अगर तुम लोग में से कोई भी कॉन्फिडेंट नहीं है या फिर ये मेरे साथ नहीं जाना चाहता तो तुम में से तीनों कोई भी यहाँ से जा सकता है, मुझे मैं तुम लोग को एक बार भी नहीं टोकूँगा। जो साउथर्न सी सेक्टर का बंदा होता है, लीडर होता है, बोलता है कि तुम आखिर प्लान क्या कर रहे हो, क्या तुम ऐसा चाहते हो कि बिना हम लोग की मदद के तुम वहाँ पे चले जाओगे, लेकिन मैं तुम्हें बता दूँ कि तुम यह ऐसा कभी भी नहीं कर सकते, तुम अकेले पूरे के पूरे सेशन पैलेस को नहीं हरा सकते। क्या तुमने ये बात नहीं सुनी, थोड़ी देर पहले डॉक्टर ने जो बोला, उस बूढ़े ने क्या बोला, तुमने वो नहीं सुनी। जवान बोलता है कि मैं मैं यहाँ तक पूरे की पूरी जर्नी में अकेला आया हूँ, इसलिए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई मेरे साथ हो या ना हो। उसकी ये सब बातें सुन के वो सारे बंदे काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं। लेकिन फिर जो सी सेक्टर का बंदा होता है, आइस गॉड होता है, वो हंसना स्टार्ट कर देता है और बोलता है कि चलो ठीक है, मैं तुम्हारे साथ वहाँ पर जाऊँगा, भले ही तुम एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड में जाने बोलो, रिसर्शन पैलेस में जाने बोलो या जहाँ भी जाने बोलो, मैं तुम्हारे साथ हर जगह जाऊँगा। उसके पीछे लाइटनिंग गॉड होता है, बोलता है कि मैं भी तुम्हारे साथ हर वक्त जाऊँगा, तुम जहाँ जहाँ जाने बोलोगे मैं वहाँ वहाँ जाऊँगा। फिर जवान जो होता है बोलता है कि फायर किंग तुमने अभी तक नहीं बताया तुम हमारे साथ जाना चाहते हो या नहीं जाना चाहते। फायर किंग बोलता है कि मैं अभी फुल्ली डिसाइड नहीं कर पाया हूँ, लेकिन मैं थोड़ी देर में सोच के बताता हूँ। उसकी ये बात सुन के वो दोनों जो भी गिल्ड लीडर होते हैं, क्लैन लीडर, उसकी तरफ देखना स्टार्ट कर देते हैं। फायर किंग काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, बोलता है कि तुम लोग मेरे मुझे देख के ऐसा रिएक्शन क्यों दे रहे हो जैसे मैं कहीं से भागा हुआ चोर हूँ। मैंने तुमसे बता दिया ना कि तुम लोग ऐसे किसी बंदे की बातों पे विश्वास कैसे कर सकते हो, किसी के ऑफर को एक्सेप्ट कैसे कर सकते हो। अगर तुम लोग तो एक लीडर हो फिर भी तुम लोग एक लीडर की तरह बिहेव क्यों नहीं कर रहे हो। लेकिन फिर भी मैं बता दूँ कि मुझे अभी तक विश्वास नहीं हो रहा कि आप यानी कि हमारे जो किंग है कैस्टेलियन जयवान हो, वो आखिर कितना ज़्यादा पोटेंशियल रखता है, आखिर तुम हमारे जो एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड है, टीम है, उसको संभाल सकते हो या नहीं। और तुम यानी कि जयवान, तुम जिन सब बंदों को अपना इनेमीज बनाना चाहते हो, दुश्मन बनाना चाहते हो, वो सब काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हैं। इसलिए मैं सबसे पहले ये देखना चाहता हूँ कि आखिर तुम हम लोग के लीडर बनने के लायक हो भी या नहीं हो, क्योंकि तुम्हें पता होगा कि जो गॉर्जन में अभी भी छः लीडर थे, यहाँ पे छः लीडर बचे हुए, तीन को तो उसने मार दिया और एक वो खुद सबको मारा, चार में से मतलब छः बचे हुए, छः में से तीन तो तुम्हारे तरफ पहले ही मिल चुके हैं हम लोग, और तीन जो बचे हुए अगर तुम बाकी के तीन क्लैन लीडर को अपनी टीम में मिला लेते हो तो मैं भी तुम्हारे साथ आ जाऊँगा। जवान बोलता है अच्छा ऐसी बात है, अच्छा चलो इन सबको कर लेते हैं, ऐसा हम लोग कर लेते हैं। उसकी ये एटीट्यूड को देख के वो बंदा फ्लेम की काफ़ी ज़्यादा चौंक से बोलता है कि आखिर ये बंदा जो इतना ज़्यादा कूल कैसे हो सकता है। लेकिन फिर जवान बोलता है कि लेकिन इन सब बीच मेरी भी एक कंडीशन है। वो बोलता है एक कंडीशन, चलो बताओ तुम्हारी क्या कंडीशन है। जवान उन सबके पास आता है, बोलता है कि मैं खुद को प्रूव करूँगा कि मैं तुम्हारे लीडर बनने के लायक हूँ या नहीं है, लेकिन इसके बदले में तुम्हें भी खुद को प्रूव करना होगा कि तुम तुम वो बोलता है क्या मतलब कि आप हमसे क्या प्रूफ लेना चाहते हो मिस्टर कैस्टेलियन। जगन बोलता है कि मैं ये प्रूफ लेना चाहता हूँ कि तुम लोग भी मेरे साथ उस एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड में जाने के लायक हो या नहीं, और इन सब का फैसला होगा एक टूर्नामेंट से। उसकी सब बातें सुन के वो बंदे काफ़ी ज़्यादा शौक होते हैं। जवान बोलता है कि मैं एक ओपन टूर्नामेंट करने वाला हूँ जिसमें जो भी बंदे टॉप पे होंगे, टॉप एट बंदे जो भी होंगे उस टूर्नामेंट में, वो सब हमारे साथ एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड में जा सकते हैं। और फिर ये कंडीशन जो भी पूरा करेगा उन सबको मैं अपने साथ लेके जाऊँगा, और उसके बाद उसके बाद देखते हैं कि तुम में से कौन कौन बंदे हमारे उस टॉप एट के लिस्ट में आते हो। साथ ही वहाँ पे फ्लेम किंग बोलता है कि तुम्हारे इन सबसे क्या मतलब, तुम यहाँ पे कहना क्या चाहते हो। सार्थन सी सेक्टर का जो लीडर तो बोलता है, जवान से बोलता है कि मुझे तुम्हारी बातों की समझ आ गई, तुम्हारे कहने का मतलब ये कि है कि अगर हम लोग बस दस सेक्टर के लीडर हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग चौस में सबसे ज़्यादा पावरफुल हैं। हो सकता है इस टूर्नामेंट में हम लोग से भी कोई ज़्यादा पावरफुल बंदा आ जाए। साथ ही वहाँ पे दिखाते हैं दरवाजे की तरफ कोई बंदा होता है जो कि अपनी एनर्जी को रिलीज़ करते हुए आगे बढ़ता है और दरवाजे को धक्का देते हुए खोल देता है। साथ ही वो अंदर आता है और चिल्लाता है लॉर्ड। वो बंदा और कोई नहीं का मैं जो कमांडर होता है वो होता है, वो अपने हाथ में एक नोटिस बोर्ड ले आता है और उस जवान के सामने खोल देता है। जवान बोलता है कि मुझे लगता है कि तुमने ये सब पहले भी देख रखा होगा। उस नोटिस बोर्ड में लिखा होता है कि जो भी इस लॉर्ड के पोजीशन को चाहता है या फिर कैस्टेलियन की पोजीशन को चाहता है उसे सबसे पहले यहाँ आके जवान को हराना होगा। और इसकी एक और नोटिस लिखा होता है कि गॉर्जन में एक टूर्नामेंट होने वाला है जो कि आज से मतलब कल से स्टार्ट होने वाला है, जो कि एक एलिमिनेशन टूर्नामेंट होगा। साथ ही में नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है, कास्टल का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पे जो कमांडर होता है वो बैठा होता है और काफ़ी ज़्यादा परेशान भी होता है। ज़ाहिर जो तो कमांडर से बोलता है कि आपको तो काफ़ी ज़्यादा खुश होना जाना चाहिए कि हमारे जो न्यू किंग है, न्यू कैस्टेलियन है, उन्होंने सारी बातों को काफ़ी आराम से संभाल लिया था। कमांडर जो तो ज़ाहिर से बोलता है मुझे तो यही समझ नहीं आ रहा कि हमारा जो क्लैन लीडर कास्टेलियन है वो क्या प्लान कर रहा है, क्योंकि हमारा जो सिचुएशन वो पहले से और ज़्यादा ख़राब होता जा रहा है और हमारे जितने भी एक्सटर्नल फोर्ट्रेस है, जितने भी हमारे गार्ड्स की जगह है, वो सारे जगह काफ़ी ज़्यादा लोग भीड़ से भर चुके हैं। चूँकि बहुत सारे स्ट्रॉन्ग मैन इसलिए यहाँ पे आए कि ताकि वो हमारे किंग के साथ फाइट कर सके और उसे हराने के बाद कास्टेलियन की पोजीशन को ले सके। और कुछ बंदे इसलिए भी यहाँ पे आए हैं क्योंकि वो लोग दो स्ट्रॉन्ग बंदों की फाइट देख के इंजॉय कर सकें। हमें गेट के पास का एक सीन दिखा जाता है जहाँ पे जितने भी गार्ड होते हैं उन सबको बंदे ढकेल वकेल के अंदर जाने की कोशिश कर रहे होते हैं और गार्ड लोग होते हैं वो लोग चिल्ला रहे होते हैं कि अगर तुम लोग के पास आइडेंटिटी कार्ड नहीं है तो तुम लोग अंदर नहीं जा सकते। वहाँ पे चीफ आ जाता है, बोलता है कि मुझे लगता है कि तुम सबको हमारे लॉर्ड के डिसीजन के कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब कि वो जो चीफ होता है वो अभी भी मीटिंग रूम में बैठा होता है और कमांडर से बात कर रहा होता है। कमांडर बोलता है कि मुझे लगता है कि यहाँ पे जितने भी बंदे हैं वो सबको प्रिंसिपल के बारे में बात नहीं करना चाहिए, यानी जो भी एक प्रिंसिपल होता है ना सब चीज़ का, उस सब के बारे में बात नहीं करना चाहिए। चीफ होता है बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है एक पॉलिसी ऐसे ही पास हो जाएगी बिना किसी मीटिंग के? अगर कोई इमरजेंसी केस भी है तो हम लोग को मेजोरिटी को एग्री करना होगा इस रूल को, इस लॉ को पास करने के लिए। चीफ जो होता है वो कमांडर से बोलता है कि हमारे जो लॉर्ड है उन्होंने तो पहले ही मेजोरिटी ले लिया, उन्होंने जो डिसीजन बनाया वो मेजोरिटी में था, इसलिए ये डिसीजन लागू हो गया। कमांडर बोलता है अच्छा तो तुम मेजोरिटी बात कर रहे हो, चूँकि मेजोरिटी जो होगा पाँच मेंबर पाँच लीडर के जगह में समूह में मेजोरिटी तो हमारे से तीन का ही होगा और तुम लोग तीनों तीनों को उसने न्यूली अपॉइंट किया, इसलिए तुम तीनों उसके साथ ही हमेशा मिले हुए रहोगे। उसके बाद से सुन के तीनों उसकी काफ़ी ज़्यादा गुस्से की तरह उसकी तरफ देखते जैसे वो लोग सब मिलकर उसे मार देंगे। कमांडर मनी मन सोच रहा था कि हमारे टोटल पाँच जो भी लीडर्स थे यहाँ पे कैस्टल के अंदर से, उनमें से चार बंदे को तो जयवान ने वहीं पे मार डाला, वो लोग गद्दारों में शामिल थे और जयवान के उस अटैक को झेल नहीं पाए थे। सबसे पहले वो बताता है कि फाइनेंस मिनिस्टर जो वो क्लेरी है, जो कि मीनो की एक आंटी भी होती है। सेकंड हम लोग को सिक्योरिटी लीडर जाहिर दिखाया जाता है जो कि सिक्योरिटी का काम करने वाला है। और थर्ड थर्ड चीफ को दिखाया जाता है जो कि उस पूरे के पूरे गोरजोन कास्टल के एक लॉ लीडर का काम करता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो नॉन एडेप्टर लड़की है वो ये बाहर वाली लड़की यहाँ पे कर क्या रही है, इसे तो कहीं पे जाके अपने धंधे को संभालना चाहिए था। फाइनेंस मिनिस्टर जो थी खड़ी होती है कमांडर से बोल रही होती है कि क्या तुम्हें पता है कि यहाँ का सिचुएशन क्या है और हमारे लॉर्ड ने क्या करने के लिए बोला है? क्या तुम्हें ये सब के बारे में भी नहीं पता कि जो किसी चीज़ को बनाते हैं तो उसके बीच में एक पॉलिसी लगती है, उस पॉलिसी के बारे में पता है? वो बोलता है कि नहीं, मुझे इन सब पॉलिसी के बारे में कुछ भी नहीं पता है। आंटी फिर बताती है, बोलती है कि मुझे पता था कि तुम्हें इन सब के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा और तुम मेरा बस मजाक उड़ाने के लिए यहाँ पे बैठे हुए रहते हो। आंटी जो होती है वो कमांडर से पूछती है क्या तुम्हें तुम्हें मुझसे कोई प्रॉब्लम है, चूँकि मैं तो एक बार ऑनर हूँ ना, तो हो सकता है तुम्हें मुझे प्रॉब्लम होगा। जय कमांडर होता बोलता है कि नहीं ऐसी बात नहीं। वो बोलती है अगर ऐसी बात नहीं तो तुम इतना अजीब एक्सप्रेशन क्यों बना रहे हो, तुम्हें क्या पता है कि पैसा कमाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? पैसा कमाने के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है कि वहाँ पे लोगों का आना जाना लगा हुआ रहना। फाइनेंस मिनिस्टर जो होती है वो कमांडर से पूछती है कि क्या तुम्हें पता है ये जो टूर्नामेंट होने वाला हमारे जवान ने जो ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ किया ये कहाँ पे करवाने वाला है? वो बोलता है कि नहीं मुझे इन सब के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं, कंफर्म नहीं है। वो बोलती है कि मैं तुम्हें बता दूँ कि ये जो टूर्नामेंट होने वाला है ये नॉर्थन स्टॉल स्ट्रीट के पास होने वाला है। बोलता है कि ऐसा ऐसा क्यों? मतलब फाइनेंस मिनिस्टर कमांड से बताते हैं कि क्या तुम्हें पता है कि जो हम लोग का बिल्डिंग तबाह हुआ था उस समय हम लोग को बारह बिलियन और सात सौ एट्टी फाइव एट्टी सेवन आठ सतासी सात सौ सतासी मिलियन हॉर्न चाहिए था। वो कमांडर से पूछती है कि चलो तुम मुझे बताओ कि हमारे दो दिन की अर्निंग कितनी हुई होगी। कमांडर बोलता है कि चूँकि मैंने तुम्हें देखा है इसलिए से मुझे इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं, लेकिन फिर भी मैं अंदाज़ा लगा सकता था। थी वो जो फाइनेंस मिनिस्टर औरत होती है, आंटी होती है, काफ़ी खुश मतलब खुशी से अपने टेबल पे हाथ मारते बोलती है कि हम लोग को बस दो दिन में तेरह बिलियन और दो सौ अस्सी मिलियन हॉर्न का प्रॉफिट हो गया और इससे अच्छा प्रॉफिट मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। अगर इन सब के बीच में उस रेसिडेंटल जो भी टेंट होता है, कॉस्ट होता है, उन सबको चार्ज करना स्टार्ट करूँ तो ये कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ जाएगा। ये सब हरकतें देख के कमांडर साहब काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। फाइनेंस मिनिस्टर जो फिर से होती है पैसा गिनना स्टार्ट कर देती, बोलती और अगर मैं आसान शब्दों में कहूँ तो मेरा काम बस एक ही था कि पैसों को गिनना, लेकिन फिर मुझे अभी तक ये पता नहीं चल रहा कि हमारे जो लॉर्ड है जमान वो करना क्या चाहता है। क्या वो ऐसा चाहता है कि वो एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड या फिर जो भी वॉर वो करने वाला है चार्ल्स में उन सबको वो रोक दे। फाइनेंस मिनिस्टर बोलते हैं कि ये जो भी बंदा यहाँ पे कर रहा है एबिस एक्सपेडिशन स्क्वाड या फिर टैक्स में बढ़ोतरी या फिर जो भी कर रहा है, इन सब के बारे में मुझे नहीं पता, लेकिन एक चीज़ तो पक्का कंफर्म है कि जो चार्ल्स काफ़ी ज़्यादा चेंज होने वाला है। और इसके साथ जो हमारा एपिसोड होता है इस एपिसोड को यहीं पे कंप्लीट करते हैं। तो अगर आप लोग को एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर देना, चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को subscribe कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक ले bye bye, stay happy, spread love.